नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे SANJIVAN POSITIVE PARENTING के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। क्या आपका शिशु दस महीने का हो चुका है या होने वाला है? अगर हाँ, तो अब इस समय अपने शिशु को उसके आहार में ठोस पदार्थ शामिल करना बहुत ज़रूरी है। अब यह वह समय है जब आपके शिशु के दांत बढ़ने लगते हैं और वह खाने के लिए कुछ न कुछ ढूंढने लगता है और इसीलिए इस समय आपको उसके आहार में भरपूर पोषक तत्व शामिल करने हैं। अभी शिशु बहुत तेज़ी से ग्रो हो रहा है, उसे एनर्जी मिलने के लिए उसके भोजन में ऐसे खाद्य पदार्थ ऐड करने हैं जिससे उसे भरपूर पोषण मिले और वह एनर्जेटिक हो। चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे वह कौन से दस खाद्य पदार्थ हैं जिन्हें आप अपने शिशु के आहार में शामिल कर सकती है। नंबर वन, सबसे पहले तो हरी पत्तेदार सब्जियां और फल सब्जियां। आपको आपके शिशु के आहार में हरी पत्तेदार सब्जियां ऐड करनी है। शकरकंद, उबली हुई गाजर, इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके अलावा पालक का सूप भी आप उसे दे सकती है। दूसरा, सॉफ्ट चावल। मुलायम पका हुआ चावल, उसमें दाल का पानी डालकर उसे मसल कर शिशु को खिलाए। आप चावल में दूध मिलाकर उसे अच्छे से मसल कर शिशु को खिला सकती है। यदि शिशु मीठा पसंद करता है तो उसमें थोड़ा घी और शक्कर भी आप ऐड कर सकती है। ठोस पदार्थ में आप ओट्स को भी ऐड कर सकती है। ओट्स खनिज से भरपूर होते हैं। Calcium, iron, zinc, potassium, phosphorus, इन सभी मिनरल से भरपूर होते हैं ओट्स, जो आपके शिशु के विकास के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। ओट्स में एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं तथा ओट्स में फाइबर्स भी भरपूर होते हैं और इसीलिए ओट्स जल्दी से पचते भी हैं। शिशु के लिए ओट्स का पाउडर जो मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है या आप उसे घर पर भी बना सकती है, उसे आप शिशु को दे सकती है। उस ओट्स के पाउडर को आप दूध में मिलाकर या पानी में मिलाकर शिशु को दे सकती है, या फिर आप ओट्स को पकाकर सेमी सॉलिड रखकर शिशु को खिला सकती है। आप चाहे तो ओट्स को पकाकर उसमें एक केला मसल कर ऐड करें और फिर उसे शिशु को खिला सकती है। चौथा, दही। शिशु को थोड़ा खट्टा मीठा दही भी आप खिला सकती है, लेकिन ध्यान रहे शिशु को दही दिन के समय ही आपको देना है। सुबह के समय आप उसे वहाँ खिला सकती है, रात के समय दही आपको अवॉइड करना है। पांचवा है फल। आपका दस माह का शिशु अभी अलग अलग टेस्ट को महसूस करता है। अभी आप उसे आहार में फल भी खिलाना शुरू करें। जैसे फलों में सेब को उबालकर उसे स्मैश करके आप शिशु को खिला सकती है।
इसके अलावा अंगूर, संतरे का रस, उबली हुई नाशपाती, ऐसे सीजनल फ्रूट जो भी अवेलेबल है उसे आप आपके दस माह के शिशु को खिलाना शुरू कर सकती है। सिक्स्थ बात आपको बताने से पूर्व आपको एक इम्पॉर्टेंट बात मैं बताना चाहती हूँ। आप SANJIVAN POSITIVE PARENTING का ऑनलाइन वर्कशॉप भी ज्वाइन कर सकती है, जिसमें आपके शिशु के साथ कैसे कनेक्ट होना, कैसे उसकी अच्छे से डेवलप करना, इन सभी बातों को आप सीख सकती है और बन सकती है extraordinary mom of extraordinary baby. इसके लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड करें Sanjeevan positive parenting app. Number six, उबले हुए अंडे या ऑमलेट। इसके अलावा अंडे की भुर्जी, मूंग दाल की खिचड़ी, दलिया, सब्जियों से उक्त उपमा, घर पर बनाया हुआ हलवा, ऐसे पोषक तत्वों से भरपूर पदार्थ भी आप आपके शिशु को दे सकती है, उसके आहार में शामिल कर सकती है। तो इन सभी सब्जियों को, इन सभी पदार्थों को, फलों को आपके दस माह के शिशु के डाइट में आपको शामिल करना है ताकि उसे पोषक तत्व मिले और वो फिजिकली फिट हो, मेंटली हिट हो। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें आपके पेरेंटिंग का हर क्षण SANJIVAN POSITIVE PARENTING के संग। धन्यवाद।